गर्मियों के सीजन में सभी शहरों में पीले फूलो वाला एक व्रिक्ष देखा जाता है जिसे अमलतास कहा जाता है अमलतास का फोटो हमने यहाँ पे दिखाया हुआ है अमलतास के बारे में ज़्यादा तर लोग जानते होंगे लेकिन अमलतास जो है वो आइरुवेद की एक बहतरी नवशदी है गुजिनाती में उसको गर्मारो कहा जाता है और उसका लेटीन नाम केसिया फिस्ट्यूला है जिन लोगों को पुरानी कब्स की सिकायत रहती है जिन बच्चों को कब्स की सिकायत रहती है और जिन ओलेज लेडिस या जैंस को कब्स की सिकायत रहती है और सुबा पेट साफ नहीं होने की वज़े से पूरा दिन उनको पेट में तकलिफ रहती है उन लोगों को अमलतास की लकडी होती है उसको तोड़के उसके बीच का जो गुदा है उसको निकालना है उसको एक कप पानी में अच्छे से मसल लेना है उसको अस्वाध जो होता है ऊशे सुबा-खाली-पेक या रात को सोते वक्त रेग्युलर एक महिने तक लेना है अमलतास का regular सेवन करने से पुराने से पुराने कब्स की बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाती है और आपकी पाचन शक्ती बहुत अच्छी हो जाती है